नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट अपडेट चैनल में आप सभी प्यारे दोस्तों का दिल से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Paras defence के बारे में। दोस्तों, कल की strategy हमारी कैसी रहने वाली है। यदि आप एक Paras होल्डर हो तो ये वीडियो स्पेशल आपके लिए ही है दोस्तों। इससे पहले आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि Paras defence के हर एक छोटी से भी छोटी अपडेट हम इसी चैनल पे लाते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों एक बात मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ, Paras defence जब से लिस्ट हुआ है तब से लेके आज तक मैंने Paras defence की हर एक छोटी से भी छोटी अपडेट बताई है। और दोस्तों मैं जो बोलता हूँ वही होता है, क्योंकि 12 साल का एक्सपीरियंस है और उसी एक्सपीरियंस की वजह से दोस्तों Paras defence के बारे में जो मैं strategy बताता हूँ वो 100% सही ही होती है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों Paras defence में कल क्या होने वाला है। 100% दोस्तों Paras defence में कल अपर सर्किट लगना तय माना जा रहा है। इसका सबसे बड़ा रीजन दोस्तों यही है कि आज दोस्तों मार्केट 900 पॉइंट से प्लस में रहा, क्योंकि जिस तरह से मार्केट में कोरोना का न्यू वेरिएंट के मामले में जिस तरह से डर फैलाया गया था वैसा डर नहीं है, क्योंकि सबसे पहले WHO, बाद में सिंगापुर और साउथ अफ्रीका का ऑफिशियली न्यूज़ सामने आई, तब से लेकर आज तक अभी के हिसाब से मार्केट में फिर से अपर सर्किट लगना स्टार्ट हो जाएगा Paras defence में। यानी कि कल दोस्तों Paras defence में अपर सर्किट लगेगी, ये बात आप लिख के रख लीजिए। तो यदि आप एक Paras होल्डर हो तो कल का दिन आपके लिए प्रॉफिटेबल रहने वाला है। अब बात करते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन के बारे में, Paras को किसका फुल सपोर्ट मिलता है। दोस्तों Paras को इंडियन गवर्नमेंट का फुल सपोर्ट मिलता है, क्योंकि डिफेंस फैक्टर में Paras ही एक ऐसी कंपनी है जिसका कोई तोड़ नहीं है, क्योंकि Paras defence India की डीआरडीओ और इसरो से मिलकर कई प्रोजेक्ट में काम कर रही है। उस हिसाब से देखा जाए तो Paras defence का इंडियन गवर्नमेंट का फुल सपोर्ट है, क्योंकि आने वाले वक्त में Paras जैसा स्टॉक बहुत बड़ा मल्टी बर्गर स्टॉक बनने जा रहा है। लेकिन अभी के हिसाब से मार्केट में जो कोरोना का वेरिएंट के मामले में मार्केट क्रैश हो गया था, उसमें अच्छे अच्छे स्टॉक भी गिरने लगे थे, तो उसमें ही वैसा ही हुआ Paras के साथ। लेकिन यदि आप लॉन्ग टाइम के लिए सोचते हैं, लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड करते हैं, तो Paras में इन्वेस्ट करना 100% सिक्योर ही है दोस्तों।
मैंने पर्सनली पारस में अच्छा इन्वेस्टमेंट किया है और अभी तक जो पारस ने पहले जैसा प्रॉफिट दिया था वैसा प्रॉफिट कल से फिर मिलने लगने वाला है। अब बात करते हैं हमारे तीसरे क्वेश्चन के बारे में। लगेगी अपर सर्किट तो 100 परसेंट कल अपर सर्किट ही लगेगी दोस्तों। यदि आपको दो दिन पहले मैंने बता दिया था कि पारस में अब फुल सपोर्ट बनने लगा है और दो दिन पहले पारस में अपर सर्किट लग गई थी, उस हिसाब से आज कह रहा हूँ कि पारस में कल अपर सर्किट लगेगी और 100 परसेंट लगेगी। Paras defence के बारे में अभी तक मैंने जो बताया है वैसा ही हुआ है दोस्तों। जब से पारस लिस्ट हुआ है तब से लेके आज तक Paras defence के हर एक छोटे से भी छोटे अपडेट मैंने इसी चैनल पे लाई है। आप मेरे पहले वीडियो को भी देख सकते हैं और उस बात से आपको अंदाज़ा मिल जाएगा कि मेरा Paras defence के बारे में मैथमेटिक्स कितना स्ट्रांग है। तो ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर ही देना। Thank you.